नमस्कार, आप देख रहे हैं r9tv, मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी और इस वक्त की बड़ी खबर r9tv पर सामने आ रही है। terrorfunding मामले पर पाकिस्तान देगा सफाई। तो एफएटीएफ को 27 पॉइंट पर यह सफाई पाकिस्तान की तरफ से दी जाएगी। तो पाकिस्तान का 20 सदस्यीय दल एफएटीएफ के सामने पेश होगा। तो पाकिस्तानी दल और एफएटीएफ की होगी आमने सामने की बैठक, जिसमें terrorfunding मामले पर पाकिस्तान अपनी सफाई पेश करेगा। तो bangkok में एफएटीएफ के सामने पेश होगा पाकिस्तान। तो पाकिस्तान दल और एफएटीएफ की आमने सामने बैठक होगी, जिसमें काले सूची में डाले जाने का डर जो है वो पाकिस्तान को सता रहा है और अब ऐसे में इसी को लेकर अपनी सफाई पाकिस्तान की तरफ से पेश की जाएगी। और इसी डर के साय के बीच पाकिस्तान का 20 सदस्यीय दल बैंकॉक में होने जा रही एफएटीएफ की बैठक में शामिल होने के लिए रवाना हो चुका है। और इस बैठक में मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी फंडिंग पर लगाम लगाने के लिए इस्लामाबाद ने क्या कदम उठाए पर इस पर विचार जो है वो किया जाएगा। तो एफएटीएफ को 27 पॉइंट पर report देगा पाकिस्तान और terrorfunding मामले पर यह सफाई पाकिस्तान की तरफ से पेश की जाएगी। बाकी खबरों की अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए r9tv के साथ।